दिली की नवनियुक मुख्यमंत्री आतिशी क्या कुछ कह दिए आपको सुना थे आम आदनी पार्टी के नेता मेरे भड़े भाई और राजनेतिक गुरू अर्विंद के जरीवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूं कि उन्होंने मुझे पर भरोसा किया और मुझे इतनी बड़ी सौपी दिली के लोगों की देखरेक की जिम्मेदारी सौपी लेकिन आज मैंने मुख्यमंत्री के तौर पे शपत ग्रहन जरूर किया है लेकिन ये मेरे लिए हम सब के लिए एक बहुत भावुक्षण है जब अर्विंद केजरीवाज जी डिली के मुख्यमंत्री नहीं है अर्विंद केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने पिछले दस सालों में दिल्ली की तस्वीर को बदर डाला जिन्होंने पिछले दस सालों में दिल्ली की आम लोगों की जिन्दगी को बदर डाला अर्विंत केजरीवाल जी वो व्यक्ति हैं जिन्होंने दिल्ली में रहने वाले एक आम इंसान का एक गरीब इनसान का दर्द समझा, उनके रोज रोज का संघर्श समझा उन्होंने समझा कि एक आम परिवार के लिए किस तरहां से अपना घर चलाएं के लोता है अर्विन केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं चिन्होंने दिल्ली वालों को फ्री बिजली दी 24 घंटे बिजली अर्विन केजरिवाल जी वो व्यक्ति हैं चिन्होंने दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चा भविश्य वाला उनको जिन्दगी में एक नया का दिया फृबस यातरा देखें के अर्विंद के इज़ लिवालजी वो व्यक्ति जिर्वाइज़ विक्ति हैं जिनकी वज़र से आज दिल्ली के लोगों को अपने परिवार के सधिस्य का इलाज करवाने के लिए अपने गहने नहीं गिर्वी रखने पड़ते अपने घर नहीं गिर्वी रखने पड़ते क्योंकि सरकारी अस्पतालों में अच्छा इलाज होता है तो जब अर्विंद केज्रिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री नहीं रहते तो यह हम सब के लिए एक बहुत मुश्किल और भावुग घ कि ऑर्विंद केज्रिवाल जी दिल्ली के मुख्यमंत्री नहीं कि भारती जंतापर्टी की केंद्र सरकार ने अर्विंद केज्रिवाल जी के खिलाफ शड्यंत्र parcel को उनोंपर जूते मुकदब्द में लगाए उनको इन दूते फर्जी मुकदमों में गिर्वतार किया उन अर्विन केजरिवाल जी टूते नहीं अर्विन केजरिवाल दबे नहीं अर्विन केजरिवाल जी को सुप्रीम कोट ने जमानत दी एक ऐसे कानून में जमानत दी जिसमें पीमले में जमानत मिलना लगभग असंभव होता है और सुप्रीम कोट ने ना सिर्फ उन्हें बेल द क्येंद्र सरकार के मुँ पे तमाचा मारा और और कहा कि अर्विंद्र ज्रिवाल जी की गिरफ़तारी एक दुर्भावना के तहट हुई थी ये कहा कि केंद्र सरकार की एजिंसी CBI ED पिंजरे में बंदेक तोते की तरह हैं जो सिर्फ अपनी मालिक की आवाज में बोलती हैं हो सकता है कि कोई और निता होता तो उनके लिए अदालत का ये फैसला काफी था और वो तुरंट जाके मुख्यमंत्री की कुरसी पर बैठ चाते हैं लेकिन अर्विंद केजरिवाल जी ने इस देश की राज हैं जनता की अदालत में जाऊंगा और जब तक दिलनी की जनता कοι नहीं कहती कि Olay इमानदार हूं पटक मैं मुख्यमंत्री की पर नहीं बैठ वहाँ जो मुझे नहीं लगता कि इस देश के इतिहां में यह शाइद इस ऐसा कोई नेता रहा होगा ऐसी इमानदारी और नयतिकता कीमिसाल रही होगी जो आज अर्विंद के जुरिवाल ने देश और दुनिया के सामने रखी अब हम सभी दिल्ली वालों को मिलकर एक ही काम करता है अर्विंद केज्रिवाल जी को फिर से फरवरी में होने वाले चुनाव में दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना है अगर दिल्ली के लोग अर्विन के एज्रीवाल जी को दिल्ली का मुख्य मंतरी नहीं बनाते तो जो फ्री बिजली आज दिल्ली वालों को मिल रही है भारतिय जनता पाटी अपना शड्यान तरच के उसको खतम कर देगी जो सरकारी स्कूल अर्विंद केजरी वाल जी ने सुधारे हैं वो फिर से बद्धाल हो जाएंगे मुहला क्लिनिक बंद हो जाएंगे यह हस्पतालों में इलाज बंद हो जाएगा महिलाओं की फ्री बस यातरा बंद हो जाएगी तो दो करोड दिल्ली वालों को मिलकर फिर से अर्विंद केजरीवाल जी को दिल्ली का मुख्यमंत्री बनाना है अगले चार महीने के लिए मेरा यही काम रहेगा कि जो दिल्ली वाले परिशान रहे पिछले एक डेड़ साल में जब से भारतिय जनता पार्टी का शड्यांत्र शुरू हुआ जब से भारतिय जनता पार्टी ने एक एक करके हमारे नेताओं को जेल में डालना शुरू किया जब से भारतिय जनता पार्टी के एलजी साहब में दिल्ली सरकार के काम रोकने शुरू किये आप देखिए पिछले दो साल में भारतिय जनता पार्टी ने दिल्ली वालों को परिशान करने में कोई कसर नहीं छोड़ी जब से अर्विंद केजरीवाल जी जेल गए दिल्ली वाले भी परिशान हुए भारती जन्ता पार्टी ने दिल्ली वालों के पानी के बिलहम ठीक करना चाहते थे उन्होंने उस काम को रोक दिया भारती जन्ता पार्टी ने जो सड़क के रिपेर के काम है वो रोक दिया भारतिय जंता पार्टी और उनके LG सहाब ने हस्पताल में मिलने वाली दवाईया रोक दिये हस्पताल में और महला क्लिनिक में टेस्ट रोक दिये दिल्ली से कूडा उठना रुक गया लेकिन मैं आज आपको आश्वासन दे रही हूं कि अब अर्विंद केज्रिवाजी जेल से बाहर आ गए हैं और उनके मार्ग दर्शन में दिल्ली में कूडा भी उठेगा सड़कें भी ठीक होंगी पानी के बिल भी ठीक होंगे दिल्ली में जो सीवर की समस्या है वो भी ठीक होगी जो दवाईया नहीं मिल रही हैं उसको भी हम ठीक करेंगे मैं दिल्ली वालों को या श्वासन देना चाहती हूँ कि अब अर्विंद केजरीवाल जी जेल से बाहर है भारतिय जन्ता पाटी का कोई भी शड्यन्त हम सफल नहीं होने देखें अर्विंद के जिवाल दिली के मुख्यमिंतरी नहीं रहे और ऐसे में उन्होंने कहा ये चार महीने उनके लिए काफी जादा महत्वपून है क्यूंकि जो दिली वासियों को तकलीफे हुए एक तेर साल में उन तमाम तकलीफों को दूर करने की कोशिश वो करेंगी इसके साथ उन्होंने तमाम बड़ी बाते के ही हैं और इसके साथ ही बीजेपी पर कई बड़े सवाल खी उठाये हैं तो आज आतिशी मार लेना दिली के मुख्यमिंतरी की शपत उन्होंने ली है और ऐसे में अर्विंद के जिवाल ने आतिशी पर भरोसा दिखाया और आतिशी ने प्रेस कॉन्फरेंस कर कहा कि ये उनके लिए उनके साथ साथ आम आत्मिपार्टी के सभी नेताओं के लिए एक बहती भावक्षण है